नमस्कार दोस्तों, फिर से एक बार मैं naresh mahanand आपका life show में स्वागत करता हूं। और आज का जो विषय है दोस्तों वो है कि मैं क्रिश्चियन क्यों बनूं। इस विषय पर आज हम चर्चा करेंगे। दोस्तों मैं आपको सबसे पहले एक बात समझा दूं कि आज जो भी क्रिश्चियन हैं या जिन लोगों, जिन लोग भी प्रभु यीशु मसीह ग्रहण किए हैं और अपने आप को मसीही समझते हैं, तो मसीही लोग कौन हैं, क्रिश्चियन लोग कौन हैं, ये जानना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले बात, विषय, विषय में जाने से पहले हम इस बात को शेयर करेंगे कि मसीही लोग कौन हैं और क्रिश्चियन लोग कौन हैं। क्रिश्चियन लोग, मसीही लोग उन लोगों को बोला गया है जो पाप में से छुड़ाए गए हुए लोग हैं, पाप में से बचाए गए लोग हैं, यानी कि पाप में से छुटकारा पाए हुए लोग हैं और मुक्ति पाए हुए लोग हैं, उद्धार पाए हुए लोग हैं। और जो मसीह काम करता था वही काम हम लोगों को करना है। जो मसीह, प्रभु यीशु मसीह काम करते थे वही काम हम क्रिश्चियन भाई बहनों को करना है। और वो काम क्या है? बचाने का काम, छुड़ाने का काम, मुक्ति और उद्धार दिलाने का काम। तो प्रभु यीशु मसीह मसीह कहलाए ना, और हम क्या कहलाए? मसीही। अगर हम उसके अनुयायी हैं, उसके पीछे चलते हैं तो हम मसीही, यानी कि बचाने वाले लोग, छुड़ाने वाले लोग, उद्धार दिलाने वाले लोग, मुक्ति दिलाने वाले लोग। तो हम बचाने वाले लोग होना चाहिए। हम क्या हैं? बचाने वाले लोग होना चाहिए। तो हम जिसे भी जो भी बातें समझाते हैं, सिखाते हैं वचन से, तो हम क्या करते हैं? बचाते हैं, मुक्ति दिलाते हैं, उद्धार दिलाते हैं, पापों से छुटकारा दिलाते हैं। तो हम बचाए हुए लोग, हम जितने भी झुंड हैं बचाए हुए लोग हैं, छुड़ाए हुए लोग हैं, परमेश्वर के राजपदधारी याजकों के समाज हैं हम। तो दोस्तों अब हम चलते हैं विषय पर। तो विषय हमारा क्या था कि मैं क्रिश्चियन क्यों बनूं। क्या हम इस सवाल को समझ पा रहे हैं? क्या हम इस सवाल का अर्थ समझ पा रहे हैं? क्या ये सवाल जिस कार्य को इशारा कर रहा है, जिस कार्य के ओर ये, अ, बढ़ रहा है या जिस कार्य को ये निशाना दिखा रहा है, उस कार्य को हम समझ रहे हैं या उस इशारे को समझ रहे हैं, उस सवाल को समझ रहे हैं? तो सबसे बड़ी बात है, सबसे पहले हमें सवाल को समझना है। मैं क्रिश्चियन क्यों बनूं, ये सवाल को हमें समझना है। चलिए हम सवाल को अलग-अलग कर लेते हैं। जैसे कि मैं क्रिश्चियन क्यों बनूं, तो मैं कौन, मैं को अलग कर लेते हैं, फिर क्रिश्चियन को अलग कर लेते हैं, फिर क्यों को अलग कर लेते हैं, फिर बनूं को अलग कर लेते हैं। इस प्रकार से पहले हम मैं को समझे कि मैं क्या चीज़ कहता है, मैं क्या चीज़ है। जैसे कि मैं क्यों बनाया गया, मैं कौन हूँ, मैं किस लिए पैदा हुआ, मुझे क्यों बनाया गया है, और मैं किस मुकाम पे जाऊंगा, मेरा अंत क्या है, क्योंकि जो भी बना है उसका अंत है। ये सभी सवालों के जवाब हमें ढूंढना है। तो bible हमें क्या बताती है कि मैं कौन हूँ, मुझे किसने बनाया है, मैं कहाँ से आया, मैं किस कारण बनाया गया हूँ। तो bible से देखेंगे। bible में इस प्रकार से लिखा हुआ है, उत्पत्ति 5:1 में लिखा है, जब परमेश्वर ने मनुष्य की सृष्टि की तब अपने ही स्वरूप में उसको बनाया। परमेश्वर ने हमें बनाया, ईश्वर ने हमें बनाया और अपने स्वरूप में बनाया। और क्या लिखा है bible में, जैसे कि सभोपदेशक उसका सात का उनतीस में देखें, मनुष्यों को तो परमेश्वर बिल्कुल सही और सीधा बनाया था, लेकिन यहाँ पे लिखा है, देखो मैंने केवल यह बात पाई है कि परमेश्वर ने मनुष्यों को सीधा बनाया, परंतु उन्होंने बहुत सी युक्तियां निकाली अपने जीवन के लिए, पाप करने के लिए, अपने शान शौकत, ऐशो आराम और अपने अभिलाषाओं को पूरा करने के लिए। ये बहुत सारी युक्तियां निकाले मनुष्य जाति ने। अब हम देखते हैं कि क्रिश्चियन, क्रिश्चियन का अर्थ क्या होता है। क्रिश्चियन का अर्थ होता है मसीही। अब मसीह का christ, मसीह यानी कि christ, christ का और मसीही यानी कि क्रिश्चियन। तो मसीही और मसीह, मसीह प्रभु यीशु मसीह को बोला जाता है और मसीही यानी कि उसके अनुयायी, उसके पीछे चलने वाले लोगों को बोला जाता है। तो क्रिश्चियन का मतलब यही मैंने पहले ही बता दिया आपको कि क्रिश्चियन का मतलब ये होता है बचाए हुए लोग, छुड़ाए हुए लोग और उस मार्ग पे, बचाने वाले मार्ग पे चलने वाले लोग, लोगों को उद्धार दिलाने वाले लोग और उद्धार और मोक्ष और अनंत जीवन पाए वाले, पाने वाले लोग, ये सभी लोगों का झुंड को क्रिश्चियन लोग कहा जाता है। तो हमें अब क्रिश्चियन बनने की क्यों ज़रूरत है? क्योंकि हमारे जीवन में बहुत सारे पाप हैं। आइए हम bible से देखते हैं। दोस्तों, bible में सिर्फ एक ही उद्धारकर्ता का नाम लिखा हुआ है और सारे जगत और सारे संसार में सिर्फ वही उद्धार दे सकता है हमारे जीवन से, हमारे पापों से, हमारे, अ, उस पाप के जीवन से जो हमें मुक्ति के मार्ग पर ले जाता है, वो है प्रभु यीशु मसीह। यहाँ पे लिखा है प्रेरितों काम 4:12 में लिखा हुआ है, किसी दूसरे के द्वारा उद्धार नहीं, क्योंकि स्वर्ग के नीचे मनुष्यों और मनुष्यों में और कोई दूसरा नाम नहीं दिया गया है जिसके द्वारा हम उद्धार पा सकें। और वो कौन है, यहाँ पे हम देखते हैं क्या लिखा है। हमारे पापों की क्षमा पाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उस उद्धार और मुक्ति को प्राप्त करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इस विषय में यहाँ पे दिया है। रोमियो 10 उसका 9, 10 और 13 पद में हम देखते हैं कि यदि तू अपने मुंह से यीशु को प्रभु जानकर अंगीकार करे और अपने मन से विश्वास करे कि परमेश्वर ने उसे मरे हुओं में से जिलाया, तो तू निश्चय उद्धार पाएगा। क्योंकि धार्मिकता के लिए मन से विश्वास किया जाता है और उद्धार के लिए मुंह से अंगीकार किया जाता है।
फिर उसके बाद तेरह में लिखा है, क्योंकि जो कोई प्रभु का नाम लेगा वह उद्धार पाएगा। तो हमें उद्धार और मोक्ष को प्राप्त करने के लिए प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण करना है। वही है क्रिश्चियन का मतलब। और दोस्तों अब हम आते हैं क्यों हमें क्यों प्रभु यीशु मसीह को ग्रहण करना है, हमें प्रभु यीशु मसीह को क्यों मानना है या उसके पीछे चलना है। क्योंकि हम कारण ढूंढते हैं, कभी भी कुछ भी करने से पहले क्यों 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 ऐसे हम सवाल करते हैं। तो क्यों का अर्थ ये होता है कि हमारे जीवन में कारण हम बता रहे हैं, हमारे जीवन में ये है पाप है, हमारे जीवन में अशुद्धता है, हमारे जीवन में अभिलाषा है, बुरी बुरी लालसाएं हैं, बुरे बुरे व्यभिचार हैं, ये सभी बातें हमारे जीवन में हैं। और इस जीवन को रहते या रखते हुए कोई उद्धार और मुक्ति प्राप्त नहीं कर सकता और वो पाप का भागीदारी हो जाता है, वो अनंत नरक की आग में जलेगा। वो इस प्रकार से परमेश्वर के दंड से नहीं बच सकता। लेकिन कारण ये है कि हमें इसीलिए प्रभु को ग्रहण करना है, प्रभु यीशु मसीह को जानना है, मानना है और उसके नियमों को करना है जो उसने अपने आचरणों के द्वारा हमें सिखाया है। तो यहाँ पे क्यों ऐसे करना है? क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है फिलिप्पियों दो का दस में लिखा है कि जो स्वर्ग में और पृथ्वी पर और पृथ्वी के नीचे है वे सब यीशु के नाम पर घुटना टेकेंगे और परमेश्वर पिता की महिमा के लिए हर एक जीभ अंगीकार कर ले कि यीशु मसीह ही प्रभु है। ये होगा उस दिन। और यही कारण है हमें इस प्रकार से हमें जानना है कि प्रभु यीशु मसीह को हम क्यों ग्रहण कर रहे हैं। और हम सब मनुष्य जाति पापी हैं, जैसे कि यहाँ पे लिखा है रोमी पाँच का बारह में लिखा है, इसलिए जैसा एक मनुष्य के द्वारा पाप जगत में आया और पाप के द्वारा मृत्यु आई, और इसी रीति से मृत्यु सब मनुष्य में फैल गई, क्योंकि सबने पाप किया है। तो हमारा पाप से मुक्ति कौन दिला सकता है? हमारे जीवन में शांति कौन दिला सकता है? प्रभु यीशु मसीह। अब लास्ट है हमारा बनू, जो लास्ट में क्वेश्चन का एक शब्द बच गया बनू। तो हम क्यों बनते हैं? हम कोई भी फल की चिंता करते हैं, जब हम कुछ कार्य करते हैं तो इस, ये इस कार्य करने से हमें ये फल मिलेगा, तो उस फल के लिए, तो हमारा फल क्या है? अनंत जीवन है। हमारा फल क्या है? अनंत जीवन है। क्योंकि लिखा हुआ है, अ, यूहन्ना तीन सोलह में, क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि उसने अपना एक लौता पुत्र दे दिया, मनुष्य के लिए दे दिया, उसके बलिदान के लिए दे दिया, उसके लहू के द्वारा हम सब बचाए गए हैं। अपना एक लौता पुत्र दे दिया ताकि जो कोई उस पर विश्वास करे वो नाश ना हो परंतु अनंत जीवन पाए। तो अनंत जीवन पाने के लिए हम प्रभु यीशु मसीह के पास आते हैं।
जैसे कि मैंने अपने वीडियो में एक बताया है आत्मिक पॉलिसी, तो हम क्या है, जीते जी भी शांति प्राप्त कर सकते हैं और मरने के बाद भी शांति हमारे जीवन को मिलेगी। उस अनंत जीवन, उस, अ, स्वर्ग के मुकुट को हम प्राप्त कर सकते हैं, अनंत जीवन के मुकुट को। तो ये है हमारा जीवन जीने का और बनने का कारण। तो दोस्तों, क्रिश्चियन बनने का अर्थ आज हमने समझा, क्रिश्चियन क्या चीज़ है उसे हमने समझा, और क्रिश्चियन से बहुत सारे जो हमें मिलती है फल, वो आशीषें, वो है अनंत जीवन और उद्धार और मोक्ष और मुक्ति और वो शांति। वो जीवन में ऐसा शांति कभी नहीं मिली होगी आपको जब आप प्रभु को ग्रहण करते हैं। तो ये सभी बातें हैं, लेकिन यहाँ पे हमें इसीलिए ग्रहण करना है, हमें खौफ भी होता है, हमें डर लगता है अपने पापों से, हम इतने घृणित, घृणित काम करते हैं, हम पापों में पड़ते जाते हैं, संसारिक परेशानियों में और उलझते चले जाते हैं, हम मृत्यु कर बैठते हैं, हम आत्महत्या कर बैठते हैं, हम परेशानी से परेशानी में रह करके दूसरे का कत्ल भी कर देते हैं, जुर्म करते हैं, खून करते हैं, लोगों के मनों को ठेस पहुंचाते हैं। हमारा आचरण लोगों के लिए बदनामी का कारण बनता है, हमारे परिवार के लिए, हमारे समाज के लिए, हमारे बच्चों के लिए, यहाँ तक कि हमारे बच्चे भी हमें छोड़कर चले जाते हैं। हमारे कार्य घृणित, घृणित कार्यों के कारण से हम शराब पीते हैं, सिगरेट पीते हैं, इस प्रकार से गंदे गंदे, अ, व्यभिचार करते हैं, पाप करते हैं, लोगों के साथ उठना बैठना, मारपीट, लड़ाई झगड़ा, हमारे गाली गलौज, हमारे आचरण, ये सभी चीज़ हमारे जीवन को तबाह करता है और हमारे जीवन से परमेश्वर ईश्वरीय गुण, गुण को निकाल देता है। ईश्वरीय गुण को निकाल करके हैवानी गुण को डाल देता है, शैतानी गुण को डाल देता है, जिससे हम लोगों को सताते हैं और खुद भी परेशानी में रहते हैं और इस प्रकार से हमारा जीवन पापमय होते जाता है। तो इसीलिए जैसे कि यहाँ लिखा है, यूहन्ना तीन का छत्तीस में लिखा हुआ है, यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो लिखा है, जो पुत्र पर विश्वास करता है, यानी कि प्रभु यीशु मसीह पर, अनंत जीवन उसका है, परंतु जो पुत्र की नहीं मानता वह जीवन को नहीं देखेगा। जो पुत्र, पुत्र को नहीं मानता, जो प्रभु यीशु मसीह को नहीं जानता है, वो जीवन को कदापि नहीं देखेगा, परंतु परमेश्वर का क्रोध उस पर रहता है। तो हमें परमेश्वर के क्रोध से बचना है, उस ईश्वर के क्रोध से बचना है, हमें हर एक प्रकार के मुसीबतों से बचना है, हमें शांति प्राप्त करना है, हमें उद्धार प्राप्त करना है, हमें मोक्ष प्राप्त करना है। हमारे जीवन में हम अपने परिवार के साथ, अपने लोगों के साथ, अपने समाज के साथ, अपने देश के साथ शांति से रह सकते हैं जब हमारे जीवन में हर एक प्रकार की दुर्वाण, अ, दुर्वाणी और दुष्ट कार्य और हर एक प्रकार के अपवित्र कार्य हमारे जीवन से दूर हो जाते हैं, तब हम प्रभु यीशु मसीह के अनुयायी बनते हैं, हम बचाने वाले बनते हैं, बच करके बचाने वाले बनते हैं, हम क्रिश्चियन बनते हैं। तो आज हमने जाना कि मैं क्रिश्चियन क्यों बनूं, इसका उत्तर आज हमने सीखा है। तो दोस्तों, जिस प्रकार से आज हमने प्रभु के कार्य को, इस बातों को हमने सीखा है और हमने जाना कि मैं क्रिश्चियन क्यों बनूं, इसी प्रकार से नए नए बातों को हम सीखते रहेंगे। हमारा यूट्यूब चैनल देखना ना भूलें। इसी प्रकार से हम नए नए विषय, नए नए सब्जेक्ट आपके पास लाते रहेंगे और प्रभु के ज्ञान को हम एक दूसरे के साथ बांटते रहेंगे और सीखने वाले बन सकेंगे और दूसरे के लिए बचाने वाले बन सकेंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें व्हाट्सअप करें और हमें ईमेल करें। और मैं आपको बताना चाहूँगा कि व्हाट्सअप पर कॉल ना करें, व्हाट्सअप पर ओनली चैट करें, जिससे क्या है, बहुत सारे लोगों के साथ हम बात कर सकते हैं, लेकिन कॉल करने पर सिर्फ एक व्यक्ति के साथ बात कर सकते हैं। तो व्हाट्सअप चैट करें और अपने परेशानी और अपने समस्या और अपने उस बात को आप उसमें शेयर कर सकते हैं, सवालों को शेयर कर सकते हैं। और इस प्रकार से हमारा वेबसाइट जल्द ही आ रहा है, उसमें अपना रजिस्ट्रेशन करवाएं ताकि आप हमारे bible ट्रेनिंग का हिस्सा बन सके और इस प्रकार से आपके जीवन के लिए लाभदायक होगा। life show तीन प्रोग्राम जो लाया है आपके जीवन के लिए, वो है हेल्प ग्रुप प्रोग्राम है और एक मोटिवेशन क्लास प्रोग्राम है और जो तीसरा और लास्ट है वो bible ट्रेनिंग क्लास प्रोग्राम है। और जल्द ही हमारा वेबसाइट चालू हो रहा है जो ये तीनों प्रोग्राम आपको ऑनलाइन भी करा सकता है। और इस प्रकार से आप हमारे साथ प्रभु के कार्य को कर सकते हैं। और जो बहुत सारे लोग हैं जो आज परेशान हैं, परमेश्वर के कार्य को नहीं कर पा रहे हैं, जिनका काम धंधा है, सब बिजी हैं, बिजी शेड्यूल चल रहा है उनके जीवन में और church नहीं जा पाते हैं, bible नहीं पढ़ पाते हैं, तो वो हमारा प्रोग्राम देखें, परमेश्वर के ज्ञान को सीखें और वो अपना जो दान है, जो अपना डोनेशन है, वो उन गरीब लोगों के लिए दें हमें कि जो अनाथ, कंगाल, भिखारी और असहाय पड़े रहते हैं, जिन्हें प्रभु यीशु मसीह ने कहा है अगर तुम उन्हें देते हो तो मुझे देते हो। अगर कंगालों को उधार देते हो या कुछ देते हो तो परमेश्वर को कर्ज देते हो, यहोवा को उधार देते, उधार देते हो, कर्ज देते हो। इस प्रकार से bible में लिखा है। स्वर्गीय धन इकट्ठा करो, bible में लिखा है। तो जब हम कंगालों को देते हैं तो हमारा धन स्वर्ग में इकट्ठा होता है, हमारे कार्य, हमारे पुण्य के काम, भलाई के काम स्वर्ग में इकट्ठा होते जाते हैं और वही हमें बचाता है न्याय के दिन में। और अधर्म के धन से अपने लिए मित्र बना लो कहता है, ताकि जब तुम जाओ तो उनके साथ तुम्हारे वो मित्र के गुण भी जाएं। तो हमारा मित्र क्या है? हमारा मित्र है भलाई। हमारा मित्र क्या है? हमारे मित्र हैं प्रभु यीशु मसीह। जिन लोगों को बोले उनको हम दान देते हैं, वो हमारे मित्र, कंगाल हमारे मित्र हैं। तो हमें प्रभु यीशु मसीह के कार्य को करना है और इस प्रकार से बहुत सारे लोगों का ध्यान दान हमारे पास आता है और परमेश्वर के कार्य के लिए हम करते हैं। इस प्रकार से हम इसी प्रकार से नए नए वीडियो के साथ हम आते रहेंगे, आपके जीवन में नई नई बातें लाते रहेंगे। और अगर आप हमारे साथ कार्य करना चाहते हैं, परमेश्वर के कार्य निस्वार्थ भावना से, आप अपने जगह में, अपने शहर में, अपने राज्य में, अपने एरिया में रह करके परमेश्वर के कार्य को कर, कर सकते हैं। तो आप अपना पूरा डिटेल, संपूर्ण डिटेल अपना हमारे व्हाट्सएप पे सेंड कर दें, आपका फ़ोटो और आपका डिटेल और आपका एड्रेस इस प्रकार से हमारे व्हाट्सएप पे सेंड कर दें। हम फिर मिलेंगे दोस्तों, परमेश्वर आप सभी को आशीष दे। नमस्कार, गुड बाय।